हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम तीन चीजों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले तो टीवी स्पॉट और ट्रेलर में जो अमेरिका चैवेज का सीन रह गया था उसके बारे में बात करेंगे, जिसमें दो माइनर डिटेल्स मिलेंगे आपको, जिसके बाद हम जानेंगे कि क्यों वांडा अपने कॉन्शियस को दूसरे यूनिवर्स में भेजेगी ताकि वो डॉक्टर स्ट्रेंज के पीछे जाए, या फिर कहें कि क्यों वांडा दूसरे यूनिवर्स में नहीं जा सकती। इसके बाद हम जवाब देंगे आप लोगों द्वारा पूछे गए इस सवाल का, जिसका जवाब कई लोगों को कमेंट सेक्शन में ही मिल गया होगा कि वांडा Nessus Being है तो वो दूसरे यूनिवर्स में कैसे एग्जिस्ट करती है। और साथ ही साथ इन सब के कंक्लूडिंग लाइन में आपको Doctor Strange Multiverse of Madness के एंडिंग में वांडा के साथ क्या होगा या वांडा क्या करेगी वो भी पता चल जाएगा। तो स्पॉइलर होने के चांसेस हैं और अगर आप उसको अवॉइड करना चाहते हैं तो आपको मालूम है कि क्या करना है। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत हम इस सीन से करते हैं जहां हम अमेरिका चैवेज को देखते हैं मास्टर हमीद के साथ, जिनको हमने डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी में पहली बार देखा था। उसके बाद ये सीन आता है जिसमें तो बताने लायक कुछ नहीं है, क्योंकि इसमें हम उसको गैगारेंटोस के ठीक नीचे देखते हैं इस सीक्वेंस के अंदर। इसके अलावा अगर हम इस शॉट की बात करें तो इसमें बहुत कुछ है बताने के लिए। अगर आप बैकग्राउंड में ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पे आपको कुछ सिंबल्स दिखेंगे और सिमिलर सिंबल्स आपको गैगारेंटोस के ऊपर भी बने हुए दिखेंगे, जिसको मैंने अपने ब्रेकडाउन वीडियोज में ही बताया था कि वो इसलिए हैं एज वांडा ने इस मॉन्स्टर को अमेरिका चैवेज के पीछे भेजा है, क्योंकि ट्रेलर देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि वांडा अमेरिका चैवेज के पीछे है। बट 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 उसमें मैं ज्यादा डेप्थ में नहीं गया था, लेकिन इस वीडियो के अंदर जा रहा हूं जहां हम एक कदम आगे जाते हुए कॉमिक्स से रेफरेंस लेते हुए इस चीज का पता लगाएंगे। हम सभी जानते हैं कि वांडा बचपन से अनजाने में मैजिक करते आ रही है, बट उसको ये बात वांडा विजन के एंड में पता चलती है जब अगाथा उसकी हिस्ट्री क्लास लेती है। लेकिन अगाथा का ओवर कॉन्फिडेंस उसको ले डूबता है एंड वांडा अगाथा के बेसिक मैजिक ट्रिक के बलबूते में उसको हरा के वेस्ट व्यू का ही एक कैरेक्टर बनाकर वहां से चल देती है। लेकिन वांडा वहां से खाली हाथ नहीं जाती है, बल्कि अपने साथ डार्क होल्ड की बुक लेके जाती है, जिसको कॉमिक्स की माने तो कथॉन ने लिखा था, जो कि उसके वापसी का रास्ता खोलता है। एंड मे बी अगाथा इसी के वापसी की चेतावनी दे रही थी वांडा विजन के एंड में। द पॉइंट इज, अगर कॉमिक्स के जैसे ही एमसीयू में भी कथॉन ने डार्क होल्ड को लिखा है तो मे बी ये जगह माउंट वंडागोर हो सकती है, जिसके अंदर बैठ के कथॉन ने डार्क होल्ड लिखा था, और इसीलिए डार्क होल्ड में दिए गए कुछ स्पेल्स के जैसे डिजाइन्स हमें यहाँ पे अंदर में बने हुए दिख रहे हैं। अब हमें कथॉन दिखेगा या नहीं वो तो मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। मेरा काम था ट्रेलर में दिखे डिटेल्स के बेसिस पे ये जगह के बारे में बताना, जो कि मैंने आपको बता दिया। अब चलते हैं हमारे दूसरे सेगमेंट की ओर, जिसके लिए मैं फिर से कॉमिक्स से मिली इंफॉर्मेशन को यहाँ पे आपको देना चाहूंगा। एक यूनिवर्स के अंदर दो Nessus Being एग्जिस्ट नहीं कर सकते हैं, इसीलिए वांडा अपने कॉन्शियस को इल्यूमिनाटी के यूनिवर्स के वांडा के अंदर डालकर इल्यूमिनाटी के कंपाउंड में कत्लेआम मचाती है, ताकि उसको अमेरिका चैवेज मिल जाए। लेकिन यहाँ पे इल्यूमिनाटी भी एक करारा जवाब देते हैं, जिसके वजह से इस यूनिवर्स के वांडा का हाल जो होता है वो तो आप लोग देखे ही है, जिसको कई लोगों ने ज़ॉम्बी वांडा समझ लिया था। एनीवेज द पॉइंट इज कि हमारी वांडा एक Nesux Being है तो वो दूसरे यूनिवर्स में ट्रैवल नहीं कर सकती है, एज हर यूनिवर्स में एक Nesux Being रहता है, इसीलिए उसको अमेरिका चैवेज चाहिए ताकि वो दूसरे यूनिवर्स में जाके अपने बच्चों के वेरिएंट को इस यूनिवर्स में ला सके। प्लस यहाँ पर मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि कुछ यूनिवर्सेस ऐसे हो सकते हैं मल्टीवर्स के अंदर जो कि डिस्ट्रॉय हो गए हों, जैसे कि ये सुप्रीम स्ट्रेंज का यूनिवर्स, तो ऐसे यूनिवर्स में Nesux Being मर जाते हैं तो हो सकता है कि उस यूनिवर्स में वांडा जा सकती है। इसके अलावा जिस तरह शैंग-ची मूवी के अंदर डार्क ड्वेलर्स ने वेनवू को टेन रिंग्स के जरिए बहकाकर इस दरवाजा को तोड़वाया था, उसी तरह हो सकता है कि कथॉन डार्क होल्ड के जरिए वांडा को यह महसूस करा रहा है कि उसके बच्चे कहीं पे एग्जिस्ट करते हैं एंड वो अनसेफ है, जिसके पास जाने के लिए या फिर उनको अपने पास लाने के लिए अमेरिका चैवेज लगेगी। बट असल में अमेरिका चैवेज का इस्तेमाल करके कथॉन खुद को फिर से अर्थली रियल में वापस लाना चाहता है। अब बात करें कि एक Nesux Being पूरे यूनिवर्स में एक होता है तो ट्रेलर में हमें दो दो वांडा कैसे दी गई, तो बॉस Nesux Being पूरे यूनिवर्स में एक ही होता है, बट इसका मतलब ये नहीं हुआ कि उस Nesux Being का कोई वेरिएंट नहीं हो सकता। अगर ऐसा होता तो what if के अंदर हमें ज़ॉम्बी वांडा ना दिखाई देती। Nesux Being वो हुआ जो अपने प्रेजेंस के दम पे पूरे यूनिवर्स पे इंपैक्ट डाल सकता है, मतलब कि Nesux Being वो है जो कि अगर कुछ ठान ले तो पूरी कायनात उसको उससे मिलाने में लग जाती है। जैसे वांडा विजन में हमने देखा था कि ये मिसाइल जो कि फट सकता था लेकिन वो नहीं फटा क्योंकि वांडा नहीं चाहती थी कि वो फटे, जिसको अगाथा एक्सप्लेन भी करती है कि वो प्रोबेबिलिटी हेक्स मैजिक वगैरह रहती है। तो ऐसा हो सकता है कि वांडा को अपने बच्चे चाहिए तो वो उसको मिलेंगे, बट क्योंकि वांडा उन तक पहुंचने के लिए दूसरे यूनिवर्स में भी बहुत ही ज्यादा तबाही मचा देती है या फिर उथल-पुथल कर देती है, तो उसका अंजाम शायद तक सुप्रीम स्ट्रेंज के जैसा हो सकता है, जहां उसको एंड में क्रिस्टीन तो मिल जाती है जिसको वो कार एक्सीडेंट के बाद बचा भी लेता है, उस चक्कर में वो पूरे यूनिवर्स की वाट लगा देता है, जिसके बाद तो क्रिस्टीन भी उसको नहीं अपनाती। सो मे बी जब बिली एंड टॉमी को पता चले कि उसकी मॉम ने उन तक पहुंचने के लिए कितनों को मारा है एंड कथॉन या किसी डायमेंशनल जीव को इस अर्थ में लाने का रास्ता खोल दिया है, तो वो दोनों वांडा को अपनाने से मना कर दे। जिसके बाद वांडा को एहसास होता है कि वो अपने बच्चों को पाने के चक्कर में इतनी अंधी हो गई थी कि आज उसके बच्चे भी उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। फिर वो अपनी गलतियों को सुधारने के लिए अपनी रियलिटी रैपिंग के पावर को यूज करेगी, या फिर जो डायमेंशनल बीइंग आ चुका है या आने वाला है उसको रोकते रोकते डेथ या नियर डेथ वाले सिचुएशन में चल जाएगी। या फिर जैसा कि डार्कहोल्ड ओमेगा कॉमिक्स के अंदर हुआ था, जहां वांडा को पता चलता है कि ओरिजिनल डार्कहोल्ड लिखने टाइम कथॉन ने अपनी काफी पावर्स उसमें लगा दी थी, तो अगर वांडा डार्कहोल्ड को एब्जॉर्ब कर लेती है तो कथॉन भी उसके साथ उसके अंदर कैद हो जाएगा, जिसको वो आगे जाके करती भी है और कथॉन वांडा के अंदर कैद हो जाता है, जिसके बाद से वांडा बताती है कि अगर तुम में से किसी ने भी मुझे मारा तो कथॉन आजाद हो जाएगा। बट यहाँ पर दिक्कत ये आती है कि कॉमिक्स पढ़ने वाले तो जानते हैं कि कथॉन कौन है, लेकिन जो लोग पहली बार मूवी देखने आ रहे हैं या फिर जो सिर्फ मूवी को फॉलो करते हैं उनके लिए शायद तक ये कॉम्प्रीहेंड करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। इसके अलावा कथॉन आगे जाकर मिडनाइट सन एंड ना जाने कितने प्लॉट का हिस्सा बन सकता है, तो बेहतर यही होगा कि मार्वल वाले कथॉन को टीज करे या फिर बस दिखा दे, क्योंकि उसके बाद से तो ऑडियंस यूट्यूब में आके सर्च करेगी ही कि कथॉन कौन है, तब उनको हमारे जैसे किसी क्रिएटर की वीडियो मिल ही जाएगी। इसके अलावा अगर Nesux Being वाले टॉपिक को लेकर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप सुपर इंडिया का ये वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो टू द पॉइंट है Nesux Being को लेके। प्लस एक चीज आप नोटिस कीजिएगा कि मार्वल वालों ने हम सबको वांडा के ऊपर इतना ज्यादा फोकस करवा दिया कि हम लोग इस चीज पे फोकस कर ही नहीं रहे हैं कि जिसके नाम की ये मूवी बन रही है उसका इसमें क्या रोल होने वाला है। ऑफ कोर्स जो मेन डॉक्टर स्ट्रेंज होने वाले हैं वो अमेरिका चेवेज को बचाएंगे, बट उसके अलावा जो डॉक्टर स्ट्रेंज दिखने वाले हैं जैसे कि Sinister Strange, Defender Strange, Zombie Strange और इस नटराज पोज वाले डॉक्टर स्ट्रेंज का इस मूवी के अंदर क्या रोल होगा, इसके ऊपर ट्रेलर देख के ज्यादा कुछ भी गेस नहीं कर सकता। एट मैक्स जो हम गेस कर पाए हैं वो यही है कि डिफेंडर स्ट्रेंज जो यहाँ पर इस मॉन्स्टर से लड़ेगा वो शायद तक यहाँ पे मर जाएगा और आगे जाके यही ज़ॉम्बी स्ट्रेंज बने और यही आगे जाकर इस वाले डॉक्टर स्ट्रेंज में बदल जाए, जो कि हम उनके ड्रेस के बेसिस पे और थोड़े लुक्स के बेसिस पे बोल रहे हैं। इसके अलावा ये सोचिए कि जब उन लोगों ने ट्रेलर के अंदर इतना कुछ दिखा दिया जिससे कई सारे सरप्राइजेस ऐसे भी खत्म हो गए, तो मूवी के अंदर कितने सारे सरप्राइजेस होंगे। बाय द वे, अगर हमारे चैनल में मौजूद ट्रेलर से जुड़े सारे ब्रेकडाउन वीडियो देख लिए होंगे तो सिर्फ एक सीन के बारे में मैंने बात नहीं किया था और वो ये वाला है, क्योंकि ये सीन भी उस सीन के जैसा ही कंफ्यूजिंग है जहां देखने से तो लग रहा है कि ये आयरन मैन है क्योंकि उसके चेस्ट के पास थोड़ा सा ग्लो दिख रहा है, बट ऐसा हो सकता है कि वो ग्लो उसके हाथ में मौजूद ग्लो के वजह से है। आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं और इंटरेस्टेड हैं तो हमारा पुराना वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड पुराने हैं तो प्लीज चेक किया आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करे, अपना ख्याल रखे एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video. Stay tuned.